हलो फ्रेंट्स फ्रेंट्स लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने के वीएस टीजीटी के सिलेबस के बारे में डिस्कस किया था सिलेबस हम लोगों ने सिलेबस अलेडी डिस्कस कर चुके हैं syllabus में हम लोगों ने जो main subject है TGT का जो main math का syllabus है उसके बारे में discuss किया था आज से हम लोग proper way में जो भी TGT mathematics में topic हैं उनके बारे में discuss करेंगे सबसे पहले आज हम लोग algebra में algebra में सबसे पहले real number से start करें real number जिसको हम लोग वास्तिक संख्या भी बोलते हैं वास्तिक संख्या हिंदी में ओके यह है real number का जो introduction है वो proper way में class 10 से start हो जाता है class 10 जो NCRT की book अगर आप लोग देखेंगे NCRT की book देखेंगे तो सबसे पहले class 10 में यही real number ही दिया हुआ है उसी से ही starting की गई है तो इसका मतलब यह नहीं है कि class 10 से पहले 6, 7, 8, 9 तक हम लोग real number के बारे में नहीं जानते थे जानते थे जितनी हमें जरूत होती थी उसी साब से हम इसको use करते थे हम प्राकरतिक संख्याओं के बारे में भी जानते थे हम लोग whole number that means संपूर्ण संख्या के बारे में भी जानते थे हम लोग integers के बारे में भी जानते थे लेकिन proper way में इसमें है क्या इसकी depth क्या है हम लोगों ने class 10 से start किया तो अब बात यहाँ पर यह आती है real number है क्या चीज़ तो real number क्या होती है rational numbers और irrational numbers उसका एक collection होती है उसका एक combination होती है उसका एक union होती है बहुत सारी books में लिखा हुआ है कि a union of rational number and irrational number is called real number कहीं कहीं पे लिखा हुआ है कि all those numbers which is combination of rational number and irrational number कहीं कहीं पे लिखा हुआ है a collection of rational number and irrational number इन सारी चीज़ों को अगर हम लोग पकड़े है कहीं collection लिखा है कहीं पे combination लिखा हुआ है कहीं पे union लिखा है तो सबका मतलब एक ही है सबका मतलब एक ही है तो स्टार्ट करते हैं कि है क्या चीज अगर हम लोग सबसे पहले अगर देखें तो इसको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं रियल नंबर को हम लोग क्या लिख सकते हैं ये कहने में दो main number से मिलकर के बनी हुई है जिसमें से rational भी है यानि कि परिमेश संख्या भी है rational number भी है और irrational number भी है irrational number अब यहां से अगर rational को कर हम लोग देखें rational number तो rational number है क्या चीज़ rational number क्या है एक ऐसी number है a number which is form of तो इसको हम लोग पहले rational number को अगर हम लोग define करें उससे पहले हम बहुत सारी चीज़ों को जो छोटी छोटी basic चीज़े हैं उनके बारे में हम लोग discuss कर लेते हैं तो यहां से इसको क्या करेंगे हम लोग यहां से इसको हटाएंगे और उपर लिखेंगे rational number rational number rational number rational number में क्या होगा एक तो integer होगा integer इसको इधर लिख देते हैं integer जिसको हम लोग positive integer भी बोल सकते हैं positive positive integer इधर negative integers negative integers इस positive integers से दो नमबर निकल करके आएंगी एक तो natural number natural number और एक whole number whole number that means जिसमें से zero include होगा natural क्या है सभी counting number जो होती है उनको natural number बोलेंगे इसको क्या बोलेंगे counting number जितनी भी है counting number जिसमें counting number में अगर हम लोग zero include कर दें counting number में अगर zero को include कर दें तो उसको बोलेंगे हम लोग उसको बोलेंगे whole number इतनी सारी बातें समझ में आ रहे होंगी I think यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अब हम लोग कहने मतलग तो यहां से मोटा मोटा यह वास समझ में आ गई है जितनी भी एक चीज़ और यहां पर याद रखना है एक चीज़ यहां पर यह याद रखना है कि जितने भी real number अभी इस lecture में जैसे होता क्या है कि ना एक यह number line होती है यह क्या है number line है number line यहां पर start एक zero होता है कुछ इस side में अगर हम लोग देखे तो यह right side हो गई right side zero के यह left side हो गए right side में left side में जितनी भी जितनी भी real numbers है उनको plot किया जा सकता है इधर भी जितनी भी numbers हैं को plot किया जा सकता है तो कहने के मतलब यह है कि चाहे जो भी real number हो उसको हम लोग क्या कर सकते हैं real line पे plot कर सकते हैं उसे हम लोग arrange कर सकते हैं वहां पे exist करा सकते हैं चाहे जो भी हो चाहे real number in sense of natural number, integers, negative integers, positive integers, whole numbers, सभी numbers फिर चाहे irrational number ही क्यों हो तो irrational number को भी हम लोग आगे discuss करेंगे फिला हाल यहाँ पे यह देख लेते हैं सबसे पहले सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे यूक्लीड लीमा की बात करेंगे हम लोग इस चीज को आप लोग note down कर लीजेगा यूक्लीड लीमा यूक्लीड अपोस्ट्रपियस है लीमा एक चीज और आती कि लीमा है क्या तो चीजों को इंट्रोड्यूस करते रहेंगे आप लोग समझते रहेंगे और जहाँ पे जरूत होगी उसे नोटाउन करते रहेंगे एक लीमा होती है और एक होता है थियोरम होता है ओके थियोरम को उप्रमे बोलते हैं लीमा को उप्रमे बोलते हैं कहने मतलब अगर कोई मेन कोई रिजल्ट है उसके जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं छोटे छोटे जो रिजल्ट होते हैं उनको बोलते हैं लीमा बोलते हैं तो लीमा क्या है यूकलीट साहब ने एक रि दिया है छोटा तो ऐसे बोल देते हैं कि इस्टेटमेंट उसका बहुत बढ़ा नहीं है लेकिन उसका मेनिंग बहुत बढ़ा है तो मेनिंग को हम लोग यूज करेंगे फिलाल यहां पर लीमा क्या है उसको देख लेते हैं अच्छा यूकलीड लेमा है और यूकलीड डिवीजन लेमा है इसको थोड़ा सा और सही से लिख देते हैं यूकलीड डिवीजन लेमा इसी के बेसिस पर ही हम लोग यूकलीड डिवीजन अलगोरिथम देखेंगे यूकलीड डिवीजन अलगोरिथम यूकलीड डिवीजन अलगोरिथम है क्या चीज़ यूकलीड सहब ने ये कहा आप लोग समझने कोशिश कीजिएगा यूकलीड सहब ने ये कहा अगर कोई भी दो नैच्रल नंबर या इंटीजर्स अगर उन्होंने ये कहा कि अगर दो कोई भी टू इंटीजर्स टू इंटीजर्स क्या हो गीवेन हो जैसे ए और बी कह दिया उन्होंने ये कहा कि दो इंटीजर्स गिवेन हो उसमें से कंडीजम ये है कि A is greater than B इस तरीखेस का तो there exists, there exist two unique integers Q and R उन्होंने ये कहा कि there exist ये there exist का symbol है there exist two integers Q and R such that such that A is equal to BQ plus R मेरी बात ध्यान समझना बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा and यहाँ पे condition दी हुई है 0 is less than R and R is less than B यह Euclid साहब ने यह कहा कि अगर हमारे पास हमारे पास या कोई भी दो integers अगर given हो दो पुडांक अगर दिये हुए हो तो उनके respect में then there exist अगर given है दो पुडांक दो integers अगर given है दो integers given to integers A and B कोई भी दो है इस तरीके से है कि A की value B से ज्यादा है A is greater than B then there exist two unique integers Q and R यह भी क्या है integers ही है इस तरीके से exist करेंगे क्योंकि condition इस तरीके से होगी A is equal to BQ यहां का B Q plus R R की value किस तरीके से होगी R 0 भी हो सकता है 0 से बड़ा भी हो सकता है and B से छोटा होगा यह रहा अब इसका मतलब क्या है इस लीमा का use हम लोग apply करते हैं HCF निकालने में that means masa जिसको हम लोग महतम समाप वर्तक कहते हैं and highest count factor बोलते हैं GCD भी बोलते हैं GCD greatest common divisor बोलते हैं तो इस तरीके से इसका main बहुत साई लोगों पता ही नहीं चलता यूकलियर डिवीजन लीमा है क्या तो यूकलियर डिवीजन लीमा क्या है एक ऐसा result है जिसमें से अगर कोई भी दो integers given हो तो उनके सापेच, उनके respect में there exist two unique integers कुछ भी हो सकते हैं जिसको भी हम लोग देखेंगे Q and R such that और result कैसा तयार होगा A is equal to BQ plus R इसको remainder theorem में भी इसी तरीके से दिखता है अब इसको हम लोग क्या कह सकते है कि B क्या है, R क्या है, Q क्या है तो यहाँ पर देखते है कि अगर हमने यहाँ पर लिखा हमने क्या लिखा result यह है कि A result कह रहा है कि A is equal to BQ and plus R ओके यह A है यहाँ पर divided है A क्या है, divided है यह divided है B क्या है, यह B डिवाइजर है डिवाइजर यह and Q क्या है, कोशियंट है कोशियंट है and R क्या है, रिमेंडर है इसको हिंदिम बोलेंगे यह भाज्य है यह भाजक है यह भागफल है कोशियंट यह सिस्फल है इस तरीके से देख सकते हैं यह एक भाज्य है भाजक है भागफल है सिस्फल है यह अब यहाँ पर क्या करते हैं जब दो संख्याँ दी वही हैं उन दो संख्याओं का अगर हम लोग सिस्फ लाए पर्तर महत्यम समापड़ता यानि सिस्फ निकालते हैं तो इसका हम लोग यूज करते हैं जैसे कि अभी हम लोग अगर यह देखें कि यूपलीड डिवीजन अलगोरिथम का यूज कहां पर किया जाता है तो यहां पर इसका अगर हम लोग लिख दें यहां कि यूपलीड यूपलीड डिवीजन algorithm. Okay. It is used in applications, in application of SCF. Okay. That means, mass. Massa का full form क्या होता है? अगर massa को लिखेंगे, यह इसको SCF को हम लोग GCD भी बहुत सकते हैं. GCD. SCF highest common factor. Okay. NGCD greatest common divisor. Okay. So divisor factor एकी चीज़ होती है. Greatest common factor या greatest common divisor. अब बात यहाँ पर आती है, masa. Masa क्या है? महत्तम, समाप, वर्तक. Okay. क्योंकि अपॉर्तक से बनता है, अपॉर्तक मतलब ही होता है divisor effector. जैसे कि अगर हम लोग देखें यहाँ पर, अभी थोड़ा सा और आगे discuss कर लेते हैं, उसके बाद अभी हम लोग देखते हैं कि कैसे हम लोग SCF निकालेंगे. तो यह होगे. अब यहाँ पर बात करते हैं Fundamental Theorem of Arithmetic. Fundamental Theorem of Arithmetic. जैसे Fundamental Theorem आप Arithmetic देखते हैं, इसी में ही आता है प्राइम फेक्ट्राइजेशन. प्राइम फेक्ट्राइजेशन, ओके. सबसे पहले हम लोग प्राइम फेक्ट्राइजेशन के बारें बात करते हैं. यानि इक प्रोसेस इन उनिडह Ik利 अप इस इउन विए इस नंबर को प्रोनक्ट प्राइम लिखेंगे कि प्रोड़क्ट कि आफ हॐ अप प्राइम है औक says अब कि का अब यह का मतलब यह है कोई भी अगर natural number दी है उस natural number को गुड़ा में लिखना है अभाज संख्याओं को गुड़ा में लिखना है जैसे कि जैसे कि यहाँ पर मैंने लिख दिया 12 12 को अगर हम लोग लिखें 2 into 2 into 3 तो इसी को बोलते हैं prime factorization 12 को मैंने लिखा 2 into 2 into 3 और भी कोई number ले सकते हैं और भी कोई number ले सकते हैं जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखेंगे तो 24 को कितना ले सकते हैं 2 into 2 into 2 into 3 यह क्या हो गया यह है prime factorization a process in which we in which we expressing the natural number in product of prime numbers किसी भी number को अगर हम लोग prime number के product के रूप में express करते हैं तो उसको बोलते हैं prime factorization अब यहाँ पर अब यहाँ पर हम लोग बात करने जा रहा है कि यह fundamental theorem of arithmetic है क्या अब मेरी बात को ध्यान सुनना कि जैसे मैंने यहाँ पर 36 लिया ओके 36 इस 36 को मैंने prime factor में prime factorization में arrange किया तो इसको कितना 2 into 2 और 3 into 3 बास समझ में आ गई होगी कहने मतलब उस prime number से तब तक उसको reduce करते हैं जब तक उसके chances clear में हो जाएं I think आप लोग अगर थोड़ी बहुत mathematics कर पढ़ी होगी थोड़ी बहुत क्या आप लोग ने बहुत सारी mathematics पढ़ी होगी तो वहाँ पर देखा होगा कि इसको इससाफ से डिवाइड करते हैं जैसे कि अगर मैंने यहां पर लिया 36 तो 36 को यानि starting जो at first जो हमारा prime number है वो 2 है तो 2 से तब तक इसको इसको लिखा गया अब इसको और यह लिख सकते हैं कि 2 into 3 into 2 into 3 यह इस तरीके से भी लिख सकते हैं तो कहने मतलब इसको इस तरीके से लिखा है इसी को बोलते हैं fundamental theorem of arithmetic बोलते हैं तो कहने मतलब है कि उसके arrangement को अगर हम लोग ignore कर दें तो उस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो यह है fundamental theorem of arithmetic अब हम लोग यहाँ पे कुछ questions करेंगे जिसमें से Euclid Division Algorithm भी होगा और उसमें fundamental theorem of arithmetic भी होगी तो जैसे कि सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे SCF that means यानि कि GCD की बात करें या इसको हम लोग बोल सकते हैं SCF और हिंदी में बोल सकते हैं MASA MASA का मतलब होता है महतम समाप वर्तक तो MASA का मतलब है क्या यहाँ पे अगर कोई भी number ले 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 तो कहने मतलब यह है कि अगर कोई भी number अगर हम लेते हैं दो number लेते हैं तो सबसे पहले MASA होता क्या उसके definitions क्या होती है तो यहाँ पे अगर दो number दी हुई है A and B तो A and B जो होगी अगर और चा condition यह है यहाँ पे कि अगर A की value B है A की value इस तरीके से है कि A is greater than B लिखा हुआ है तो A is greater than B है तो यहाँ पे एक ऐसी number जो होगी greatest number वह बड़ी से बड़ी number ऐसी होगी C हमको मिलेगी C इस तरीके से मैं थोड़ा conceptual बता रहा हूँ और एक line में भी बताता था लेकिन आप लोग सोचिएगा कि और भी सवालों हम लोग कैसे solve करेंगे यहनि कि दो number दी हुई है और SCF और GCD of A and B is a number such that C A और B का मासा एक ऐसी संख्या होगी बड़ी संख्या ऐसी होगी जो इन दोनों को divide कर दे जो इन दोनों को divide कर दे that means C divides A and C divides B और यहाँ पे condition यह भी हो सकती है कि C की value कभी A के B के equal भी हो सकती है देखे chance condition क्या है अगर कोई भी A और B अगर कोई भी दो number दी हुई है तो इनका जो GCD होगा इनका यानि कि SCF SCF of A and B is equal to C such that such that इस तरीके से होगा कि C divides A and C divides D यह condition है यह वो बड़ी से बड़ी नमर छोटी छोटी नहीं बड़ी से बड़ी largest या greatest number which divides A and B respectively दोनों को divide कर दे अब example पे आते हैं अब हम लोग example पे आते हैं कि एक ऐसी number लेते हैं जैसे कि हम लोगों ने लिया यहां पर मैंने ले लिया 8 ले लिया and 12 ले लिया दो तरीके समझते हैं सबसे पहले सबसे पहले हम लोग इसको prime factor से बात में करते हैं जर्णली जो मैंने process बताया है उससे बात करते हैं यानि कि एक चीज और है एक चीज और है कि अगर हम लोग मासा पढ़ते हैं तो मासा में जो छोटी संख्या उसके chance ज्यादा होते हैं चोटी संख्या उसके चांस ज्यादा होते हैं कि हो सकता है कभी-कभी चोटी संख्या भी हो जाती है जैसे कि यहां पर मनें लिखा 2 and 4, तो मासा क्या होगी? 2 होगी जैसे लिखा है 2 and 6, तो मासा क्या होगी? 2 होगी लिखा हुआ 3 and 6, तो मासा क्या होगी? 3 होगी अगर लिखा हुबा 8 and 16 तो मासा क्या होगा, 8 हो जाएगा, लेकिन इसी की जगह पर लिख दिया जाएगा, जैसे हमने लिख दिया यहां पर, 8 and 18 लिख दिया, तब मासा 8 नहीं होगा, अब इससे छोटी संख्या आएगे, इसके फैक्टर करेंगे, तो इसके फैक्टर जब कर करते हैं, छोटे के फैक्टर करेंगे, किन्दा होगा प्राइम फैक्टर करेंगे, तो यह हो जाएगा, अब देखते हैं, तो नहीं होगा, और सौट में आ जाते हैं, पहले हमने फोर्क कवर किया, नहीं हुआ, 8 से तो होई नहीं रहता, 2 से उठाया, तो 2 क्या करेगा, इस सबसे पहले 8 के हम लोग फैक्टर करेंगे, प्राइम फैक्टर 2 इंटू 2 इंटू 2, अब इसके बाद 12 के प्राइम फैक्टर करेंगे, 2 इंटू 2 इंटू 3, यह हो जाए, ओके, तो यहां से जो दोनों में कॉमन फैक्टर है, वो क्या है, 2 इंटू 2, इसलिए इन दोनों का सबसे पहले हम लोग प्राइम फेक्टराइशन से करते हैं तो प्राइम फेक्टराइशन से क्या होगा यह हो जाएगा टू इन्टू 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 इ जाएगा यहां से इस तरीके से और कुछ कोशन करते हैं जिससे कि आप लोग समझ में आ जाएगा जैसे मैंने यहां पर लिया 24 ले लिया 24 यहां से 36 अभी मैं प्राइम फेक्टराइजिसन की बात कर रहा हूं तो प्राइम फेक्टराइजिसन अगर इसका करेंगे तो कितना हो करेंगे तो कितना होगा 2 x 2 and 3 x 3 यह हो जाएगा अब यहां से प्राइम फेक्टर की बात करेंगे जो कॉमन मिल लहा है तो यहां से यह और यह इन दोनों में है इसलिए इनका SCF हो जाएगा SCF हो जाएगा 2 x 2 that means 4 एक तो यह था कभी-कभी क्या होती बड़ी-बड़ी नंब अलोग भीजन लगाते हैं उससे 5 अच्छा उस से देखते हैं क्या है डिवीर ओकत्रम ए जैसे मैं यहां पर ले लिया कि एक नमबर में अने ली एक लिया है मै ने Euclide Division Algorithm, Euclide Division Algorithm क्या कहता है, कि A is equal to BQ plus R, and R की जो value है, वो क्या है, B से छोटी है, and 0 से less than या equal है, 0 भी हो सकती है, और 0 से छोटी भी हो सकती है, अब यहाँ पे इसका हम लोग implement कैसे करेंगे, इसको आप लोग ध्यांस देखिएगा, कि कैसे करते हैं इस Division Algorithm में, तो यहाँ पे condition ऐसी होती है, कि अगर यह A है और यहाँ पे B है, यह है और यह क्या B है, and अगर इसको हम लोग इस तरीके से माल लें कि इसकी value क्या है, A is less than B है, लेकिन हमको A is greater than B करना था, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, यह इसको हम लोग A माल लेंगे, इसको हम लोग B माल लेंगे, तो इस तरीके से condition यह हो जाएगी, a is greater than b then a is equal to bq plus r हो जाएगा छोटी नमर से इसको divide करते हैं जब divide करेंगे तो कितना हो जाएगा 27 से 45 को divide करेंगे ध्यान से देखना एक एक step तो कितने बार जाएगा 27 दुना 54 होता है तो 27 से कम 27 हो जाएगा यहां से कितना आजाएगा 15, 7, 8 यहां बचेगा 3, 3 में 2, 1 आजाएगा अठारा आया यह क्या है remainder है अब यह इस condition को देखिएगा condition क्या थी कि a is equal to bq and plus r और r की value क्या थी यह थी जब r की value जिस जगे पे 0 आ जाएगी वहीं पे वहीं पे जो r की value जैसे 0 आई वहीं पे जो यह b की value है उसको हम लोग scf बोल देंगे अब यहां पे b की value 27 है अब जैसे जैसे r की value 0 नहीं होगी तो यह इस r को हम लोग treat करेंगे B की तरीके से तो यहाँ पर क्या किया है हम लोगों ने 18 ले लिया अब 18 ले लिया 18 से divide करेंगे इसको अब यह जो है यह हो जाएगा एक तरह से use करेंगे तो 18 एकम 18 हो जाएगा अब यहाँ पर कितना बचेगा यहाँ पर 9 बचेगा 9 बचा, अब फिर से 9 को divide करेंगे इस से, तो यह क्या हो जाएगा 18 हो जाएगा, तो अब यहाँ पे नादूनी 18 हो जाएगा, अब यहाँ से remainder 0 आ जाएगा, that means कुछ नहीं बचेगा, तो यहाँ पे 0 लिख सकते हैं, तो कहने मतलब यहाँ से यह है, यह जो भी है, जिस जगए पे, जिस इस्टेप पे यहाँ पे यह क्या है, यह diviser, यहाँ पे diviser क्या है, यह diviser, यहाँ पे diviser यह है, यहाँ पे dividen 45, यहाँ पे dividen 27, यहाँ पे dividen 18, यहाँ पे भाजक 27 है, भाज़ 45 है, यहाँ पे जिस भी step पे remainder zero हो जाएगा वहाँ पे जो भाजक है उसी को हम लोग मासा कहेंगे तो यहाँ से मासा कितना आएगा यह हो जाएगा SCF I think बास समझ में आ गई होगी और भी question इस तरीके से हम लोग लगा सकते हैं इसके बाद हम लोग देखते हैं LASA क्या है LASA को भी हम लोग prime factorization से कैसे करेंगे और LASA को prime factorization से ही करते हैं और factor से भी करते हैं जैसे कि हम लोग यहाँ पे देखा कि 56 है लिखा हुआ है 56 है और है 36 56 को गर हम लोग यहाँ से अगर इसके prime factorization करें तो कितना हो जाएगा 27 आजाएगा यहाँ से तीं से काटेंगे तीन Carti इंटु तरी इंटु थ्रींटु अब यहां पर ध्यान देना कि यानी common क्या क्या मिल लहा है एक ये common मिल लहा है तो करते कैसे है इसमें एक common पकड़ते है तो यहां से जो इसका मासा आएगा जो common है उनको पहले देखते है common एक दो एक दो तो ये common है ये common है तो इसको लिख लिए हमने तो यानि एक ही लिखा 3 into 3 दोनों में है 3 into 3 तो एक बार हमने लिख दिया 3 जैसे यहां पर दोनों में 2 है तो एक बार लिख दिया 2 दोनों में 3 into 3 है उसको हमने लिख दिया अब यहाँ से जो नहीं है जो uncommon है उसको भी हम लिखते हैं यहाँ पे और uncommon के है 3 है तो इसको अगर हम लोग multiply करेंगे तो कितना आ जाएगा तीन तरह का नत्रुख 27 और यह हो गया 27 और यह 2 दोनी 4 तो यहाँ से कितना आ जाएगा यह हो जाएगा चार सते 28 और दो चार दुनी 8 दुनी 10 एक यह हो गया ऐसे भी कर सकते हैं और उसके अलावा अगर हम लोग यहाँ से इधर देखें एक और process है जिसको हम लोग उसको भी prime factorization ही कहेंगे यहाँ पर मैंने लिख दिया 36 यहाँ लिख दिया 24 यहाँ से serial पर करते हैं तो दो से काटेंगे तो यहाँ अठारा आ जाएगा यहाँ पर 27 आ जाएगा फिर दो से काटेंगे तो यह नहीं कटेंगा इसको छोड़ देंगे अब तीन से काटना शुरू करेंगे तो तीन तरह का नौ और ये तीन तरह का नौ और ये तीन तरह का नौ फिर तीन से काटेंगे तो ये हो जाएगा एक एक दो तीन बार तीन है एक दो तीन बार तीन है एक दो एक दो इस तरीक इस दो है तो यहां से दो दुनी चार है तीन रकन अत्रुक 27 और 27 चोके 108 तो ये आजाएगा मासा, सुरी लासा आजाएगा, ये क्या है, लासा का शफुलफारम क्या होता है, लासा का फुलफारम होता है, लगुत्तम ये जो सा है, लासे लगुत्तम और सा से समापवर्थ होता है, समापवर्थ है, दोनों में अंतर है, सम math worth क्या होता है इसको बोलते है common multiple यह समान और पोर्त से बना हुआ है इसका मतलब होता है इसको बोलते है common multiple common multiple ओके यह common multiple है और वो common factor होता है तो multiple जैसे 2 का multiple 2, 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12 यह क्या है multiple है अगर 4 के factor निकालेंगे तो कितना हो जाएगा 2,4 हो जाएगा तो आज तक बस इतना ही हम लोग इन में चीजे देख लिए real number में next lecture में हम लोग क्या देखेंगे कि जो irrationality है irrational number होते क्या है उनकी definitions उनका nature और उनको कैसे proof करेंगे कोई भी अगर number दी है तो वो irrational है rational क्यों नहीं है इसको भी देखेंगे तो अगर साम को अगर हो सगे का तो साम को हम लोग lecture करेंगे तो मिलते हैं next lecture में thank you take care